दोस्तों नमस्कार। किसी भी शिक्षक की उपलब्धि यह है कि वो गूढ़ से गूढ़ जो विषय है उसको सरल भाषा में विद्यार्थी तक पहुंचा तक सके तो उसका बोलना, उसका लिखना, उसका कहना सार्थक हो जाता है। दोस्तों मैं भी कोशिश करता हूँ, एक छोटी सी कोशिश करता हूँ कि RS प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा से संबंधित जो बातें हैं बहुत सरल भाषा में आपको समझाने की कोशिश करूँ ताकि उसको समझ सकें। कल एक सब्सक्राइबर का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि सर मैं प्रारंभिक परीक्षा और जो मुख्य परीक्षा है उसकी पाठ्यक्रम के साथ में तैयारी कैसे करूं। तो दोस्तों प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा की कोई अलग तैयारी नहीं है। तैयारी ये है कि जो चीज़ आपने पढ़ी है, सपोज करो आपने एक छोटा सा टॉपिक पढ़ा है प्रजामंडल, है ना, तो आपने पूरा पढ़ लिया राजस्थान में प्रजामंडल की स्थापना कब हुई, किसने की, प्रजामंडल के अंदर साथ में कौन कौन सी राजनीतिक सामाजिक जो गतिविधियां चल रही थी और प्रजामंडल का प्रभाव क्या पड़ा। अब जैसे शिक्षक सवाल पूछे, शिक्षक सवाल ये पूछ ले जोधपुर प्रजामंडल के बारे में बताओ तो जोधपुर प्रजामंडल का बता दो, बीकानेर प्रजामंडल पूछे तो बीकानेर प्रजामंडल बताओ, और संपूर्ण प्रजामंडलों का 100 शब्दों में पूछ ले तो संपूर्ण प्रजामंडल की लिस्ट बना दो, प्रजामंडल स्थापना किस साल हुई, किसने की, है ना, और अन्य महत्वपूर्ण तथ्य बता दो साथ के अंदर। जैसा शिक्षक पूछे वैसा बता दो। पहला काम है, आप इतना नए कैंडिडेट हो तो आप कंफ्यूज मत हो कि प्री की अलग तैयारी करनी है, मेंस की अलग तैयारी करनी है। आप तो जो प्रारंभिक परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है तो वो आपके टिप्स पे होनी चाहिए, चाहे भारत का भूगोल, चाहे भारत का संविधान, भारत की राज व्यवस्था, भारत की अर्थव्यवस्था, राजस्थान का भूगोल, राजस्थान की अर्थव्यवस्था, कला संस्कृति, एक एक चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। जब पढ़ो तो अच्छे तरीके से पढ़ो, नोट्स बनाओ और आपको एक एक चीज़ें है ना याद होनी चाहिए। भाई प्रारंभिक मुख्य परीक्षा के चक्कर में आपको अभी पढ़ना ही नहीं, आपको तो चीज़ें याद होनी चाहिए। जब फैक्ट होंगे तभी तो आप लिख पाओगे ना, विश्लेषण कर पाओगे। जब पास के अंदर आपकी जानकारी है, मैं आपसे पूछूं कि राजस्थान के सांस्कृतिक विकास के लिए कौन कौन सी संस्थाएं काम कर रही है, जब 15 या 20 संस्थाएं होगी तभी तो आप कुछ लिख पाओगे ना। इसलिए पहले अभी तो कुछ चक्कर में पढ़ो ही मत अभी, है ना। कभी दिन में 2 दिन में समय मिले तो जरूर मेंटल प्रोसीजर जरूर सोच लो। आपने जो पढ़ा है, जैसे आपने एक छोटा सा टॉपिक पढ़ा अरावली, तो आप उसको बोल लो क्या ना भाई, अगर मेरे से 100 शब्द में अरावली पूछे तो मेरे पास में ये फैक्ट है, बाकी आपको ज़्यादा करने की जरूरत है नहीं। और 8-10 दिनों में कभी भी अगर मन करे तो ये कोई सवाल है वो लिख लिया करो। अभी प्री और मेंस के चक्कर में ज़्यादा पढ़ो मत, अभी नए कैंडिडेट हो तो आपको चीज़ें आनी चाहिए। तो सबसे पहले तथ्य ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास होने चाहिए, तभी आप लिख पाओगे। भारत की अर्थव्यवस्था है तो भारत की अर्थव्यवस्था को पढ़ो आप, है ना, कि भारतीय अर्थव्यवस्था क्या है, उसकी विशेषताएं क्या है, कृषि में क्या है, उद्योग कौन, बड़े उद्योग कौन कौन से है, भारत की अर्थव्यवस्था की जो शब्दावली है, जीडीपी क्या है, एनएनपी क्या है, राजकोषीय घाटा क्या है, राजस्व घाटा क्या है, बैंक दर क्या है, रेपो दर क्या है, रिवर्स रेपो दर क्या है, नगद आरक्षण अनुपात क्या है, एसएलआर जो है वो क्या है। तो इन चीज़ों को समझो तभी लिख पाओगे ना। अभी आपके विषय पे पकड़ ही नहीं है, आप नए नए बीज हैं तो आपको पौधा बनने में समय लगेगा। तो आप उस चीज़ की तैयारी करो जो आपका पाठ्यक्रम है, पाठ्यक्रम का एक एक चीज़ को अच्छे तरीके से पढ़ो। और अभी अभी आप चाहते हो कि अभी मेंस से तैयारी हो जाए तो बिना प्रीलिम्स में आप इस मुकाम पे पहुंच जाओ, बिना कोई विकल्प आप सवाल का जवाब दे सको, ऐसी स्थिति के अंदर आप हो जाना चाहिए। सुभाष चंद्र बोस है, आप तैयार कर रहे हो तो आपको बिना किताब के आपको पता होना चाहिए सुभाष चंद्र बोस से संबंधित जो महत्वपूर्ण जो 20 फैक्ट है, है ना, इस स्थिति में अभी पहुंच जाओ, बिना विकल्प के आप चीज़ों को सॉल्व कर सको। तो राजस्थान का इतिहास है, तो राजस्थान के इतिहास में आप अभी ड्राफ्टिंग पे मत दो, आपको तो आना चाहिए कि साहब राजस्थान में पूछे कि कालीबंगा सभ्यता, तो उसके जो 15 फैक्ट है वो एक एक फैक्ट आपको आना चाहिए। इस तरीके से तैयारी करो, लिख लिख करके अभ्यास करो और प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के चक्कर में अभी मत पढ़ो आप, अभी तो जो सिलेबस है उसको फोकस करो और सिलेबस की एक एक चीज़, जैसे नैनो टेक्नोलॉजी है तो बिना आप पढ़ो और बिना किसी किताब के आप खुद नैनो टेक्नोलॉजी पे बोलने में सक्षम हो जाओ। बस यही मुख्य परीक्षा की आपकी मेरी दृष्टि में तैयारी है। उपग्रह परीक्षण पूछे तो बिना किताब आपने पढ़ा, फिर बिना किताब के बोल दो कि साहब उपग्रह परीक्षण की बात करें तो भारत में सबसे पहला उपग्रह ये प्रक्षेपण किया गया था, ये उपग्रह प्रक्षेपण के प्रमुख इंस्टीट्यूट है और ये PSLV series थी, ये वर्तमान के अंदर ये जो उपग्रह है ये प्रक्षेपित किए गए हैं। बस आपको आपसे सिर्फ मैं गुरु दक्षिणा के रूप में सिर्फ इतना ही उम्मीद करता हूं और मेरी गुरु दक्षिणा यही है कि आप प्रारंभिक परीक्षा के पाठ्यक्रम का जो एक एक टॉपिक है वो आप तैयार कर लो। बहुत बहुत धन्यवाद।